नमस्कार, KNN news room में मैं भावना एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि हम जानते हैं, corona virus पूरी दुनिया में तेजी से फैल रहा है, जिसकी वजह से दुनिया भर में मरने वालों का आंकड़ा 7000 के पार पहुंच चुका है। लेकिन अभी भी लोगों के बीच इस नए वायरस के फैलने के तरीकों को लेकर कई सवाल और भ्रम बने हुए हैं। इंटरनेट, सोशल मीडिया जैसे कि व्हाट्सएप, फेसबुक पर कई भ्रामक मैसेज फैलाए जा रहे हैं, जिससे लोगों में काफी डर है और लोग भ्रमित हो रहे हैं। इसी बीच लोगों के मन में कई सवाल आ रहे हैं, जैसे कि कोरोना से जल्द मृत्यु हो जाती है, इसका इलाज संभव नहीं है, यह कैसे फैलता है, क्या सिर्फ छूने से या फिर नज़दीकी संबंधों से फैलता है, यह सिर्फ इंसानों के संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आने से फैलता है या फिर संक्रमित व्यक्तियों द्वारा स्पर्श की हुई चीज़ों से भी फैलता है। कोरोना का प्रसार कैसे होता है, इसको लेकर अभी भी जनता को स्पष्टता नहीं है। हम आपको बता दें कि फिलहाल खांसी और छींकों को वायरस के प्रसार के लिए अहम स्रोत माना जा रहा है। अगर corona virus से संक्रमित कोई व्यक्ति छींकते समय अपना हाथ मुंह पर लगाता है और फिर उसी हाथ से किसी जगह को छू लेता है तो वह जगह संक्रमित हो जाती है। दरवाजे, ट्रेनों, बसों के हैंडल आदि उन जगहों के अच्छे उदाहरण हैं जिन्हें लोग बार-बार छूते हैं और जो खतरनाक साबित हो सकते हैं। विशेषज्ञ मानते हैं कि corona virus कई दिनों तक एक जगह पर जिंदा रह सकता है। ऐसे में बेहतर यह है कि आप अपने हाथों को बार-बार धोएं ताकि संक्रमण और वायरस के प्रसार का खतरा कम किया जा सके। कुछ लोगों का सवाल है कि क्या मास्क पहनने से कोरोना से 100% सुरक्षित रहा जा सकता है? तो उसके लिए हम कहना चाहेंगे कि काफ़ी कम सबूत मिले हैं कि मास्क पहनने से पूरी तरह से वायरस से बचाव किया जा सकता है, किंतु सावधानी ज़रूर बरती जा सकती है और साफ सफाई जैसे रोज़ हाथ धोने और मुंह पर हाथ लगाने से पहले हाथ धोना काफ़ी सार्थक हो सकता है। अभी तक corona virus को खत्म करने के लिए कोई दवाई या टीका इजाद नहीं हुआ है, इसीलिए इससे सावधानी ही इसकी रोकथाम का सबसे अच्छा तरीका है। चूँकि इसके लक्षण भी सामान्य सर्दी जुकाम और बुखार जैसे ही होते हैं और कोरोना का पता सिर्फ इसके टेस्ट से ही लगाया जा सकता है, रिपोर्ट आने में भी काफ़ी समय लगता है, तब तक सामान्य बीमारी वाले लोगों में डर बना हुआ है। तो आप लोगों को डरने की आवश्यकता नहीं है। इस संक्रमण का पता लगते ही सही ट्रीटमेंट द्वारा इससे निजात पाई जा सकती है। जैसा कि भारत में अब तक 3 संक्रमित व्यक्तियों को ठीक किया जा चुका है। सरकार द्वारा जगह-जगह पर आइसोलेशन सेंटर भी बना दिए गए हैं और साथ ही जानकारी हेतु हेल्पलाइन नंबर भी उपलब्ध है, जिस पर कोरोना से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी उपलब्ध है, जिसकी सहायता से हम पूरी सावधानी रख सकते हैं और इससे बच सकते हैं। फिलहाल इतना ही। इस तरह की खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए KNN news room Indore. साथ ही हमारी KNN news के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और देखते रहिए देश दुनिया की लाइव खबरें।